तो हलो नमस्तिया स्नार्गों सश्यकार केम छो नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्दगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैं हाँ पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा के फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक डाउन हुआ जब ये लॉक डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया क कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजिटिबल्स के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलोमेटर द बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते हुए उन्होंने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वालने का हम से कि यह मास पेंड़ो और यह मास पेंड तो उनको समझे में आ घ import कि जो नहीं करना था उन ने किया बेयानि की और मैंने से खाया कि यह जो कि आपको मना किया ग्या था करने के लिए और रहायाई भी बेवकूफी की चीज़ की अब दिमाग से निकल गया है सोचा के बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आरी कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात बहुर से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुखदाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका सियम खो देना होप खो देना वो उससे बुरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिंट है उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा गल्दी हमसे हो गई और जो नेगेटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये विमारी दे देंगे खांदान से महले को महले से शहर को शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मेंट ने के बाहर मत जाओ सोशल कैदेरिंज ना करो यही कहा है न दोस्त यारों से ना मिलो आइसोलेशन में रहो घर में रहो परिवार के साथ रहो परिवार के साथ वग गुजारो इस अब किस के लिए? उनके लिए? नहीं हम सब के लिए नमास पढ़ना है घर पे पढ़ो बुजापाट करनी घर पे करो बच्वर में यह सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मरना तो एक दिन सब को है लेगिन क्या कोई मरना चाहता है यह यहां पर आके यह बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो स्टार्टिंग विइट योन फैमिली तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे मता-पिता तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साह साथ चुरुत करोगे अब आब बताव पुलीस का साथ देना, गरुमेंट का साथ देना डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है, करेक्ट है, रॉंग है नेगिटिव सोच रहे है या पॉजिटिव सोच रहे है अगर आपके आक्शन सही होते, तो ये लोग डाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी, अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते, ग्रूप्स में, दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठों पर डंडा नहीं मारते, आपको क्या लग रहा है, इसमें के पुलीस वाले को मजा रहा है किसने रोका है आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सवा लेने जाओ घर तुरंट आ जाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो कलव्स पहनो अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, फिर भी वो 18-18 गंटे काम कर रहे हैं किस के लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपात अमीर गरीब छोटा बड़ा कम उमर हम उमर बड़ी उमर कुछ नहीं देखती अब ये पुलीस वालों की ड्यूटी है वो निभा रहें और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें और वो भी आप नहीं निभा रहें मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के भार कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बाहर मत निकलो उन्होंने निकलना शुरू करती है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं पुलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रही हैं और बैंक में काम कर रहे हैं, जिसके वज़े से आप अपने ATM और अपने अकाउंट से पैसे निकाल रहे हैं, अपने खाने पीने के लिए, आप उनकी भी जान को खत्रे में धाल रहे हो, यह कमाल है, डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए, नर्सस आपकी जान बचाने क लियाए और आपने उन प्प्थर बर्सा दिया जो करोना से डिटेक्ट rolls गो रहा है वह वह भाग रहा है भाग के जाओगे काहा किस और भाग रहे हो जिन्दकी के और भाग रहे है मौत की और भाग रहे हो अगर ये समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाये पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग जानी है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरस नहीं होता इतने लोगा काम तमाम नहीं होता औ पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वरवाब बड़े भादुरवाब कि इतने भादुर इतने तकत वरवाब कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उतकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आपके यूँ आप यमराज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते है पड़ना चाहते हो हर बात के दो पेलू होते है जिसकी भी दोई है एक पेलू यह है के हम सब रहें दूसरा पेलू यह है कोई ना रहे है आप रिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे न पहले और दुआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे बनेवाद